Myself Doctor Manju Meena, assistant professor in chemistry from government college Kota. आज हम second unit BSc part third organic chemistry में heterocyclic compounds विषम चक्रीय यौगिकों का अध्ययन करेंगे। विषम चक्रीय यौगिक क्या होते हैं उसके जानने से पहले हम कुछ ब्रीफ में ये देखेंगे कि साइक्लिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। वे कार्बनिक यौगिक जिनमें कार्बन परमाणु मिलकर एक संवृत श्रृंखला वलय बनाते हैं, चक्रीय यौगिक या साइक्लिक कंपाउंड्स कहलाते हैं। यदि संवृत श्रृंखला में सभी सदस्य कार्बन परमाणु हों तो ऐसे यौगिक समचक्रीय या होमोसाइक्लिक कहलाते हैं। वे यौगिक चक्रीय यौगिक जिनमें वलय में कार्बन परमाणुओं के अतिरिक्त एक या अधिक अन्य परमाणु उपस्थित हों तो यौगिक विषम चक्रीय या heterocyclic कहलाते हैं। वलय में उपस्थित इन अन्य परमाणुओं को नॉन कार्बन एटम या विषम परमाणु कहते हैं। ये विषम परमाणु मुख्यतः नाइट्रोजन, सल्फर एवं ऑक्सीजन आदि होते हैं। वर्तमान समय में फास्फोरस, टिन, सिलिकॉन एवं ब्रोमीन आदि विषम परमाणुओं से बने विषम चक्रीय यौगिकों पर और अधिक अनुसंधान कार्य हो रहा है। विषम चक्रीय यौगिक की उक्त परिभाषा अनुसार ethylene oxide, succinic anhydride, phthalimide एवं लैक्टोन आदि विषम चक्रीय यौगिक होने चाहिए, परंतु इस प्रकार के यौगिक आसानी से विवृत श्रृंखला या ओपन चैन यौगिकों में परिवर्तित हो जाते हैं तथा किसी प्रकार का एरोमेटिक लक्षण नहीं रखते हैं, अतः इन्हें विषम चक्रीय यौगिकों के अंतर्गत नहीं माना जाता है। अतः ऐसे स्थायी चक्रीय यौगिक जिनमें कम से कम एक विषम परमाणु हो एवं एरोमेटिक लक्षण प्रदर्शित करते हों, विषम चक्रीय यौगिक कहलाते हैं। पांच या छह सदस्यीय वलय वाले विषम चक्रीय यौगिकों का रसायन उच्च अनुनाद ऊर्जा एवं अधिक स्थायित्व के कारण अधिक महत्वपूर्ण है। जैसे कि इसके उदाहरण हैं विषम चक्रीय यौगिकों का पिरोल, थायोफीन, फ्यूरेन, पिरीडीन इत्यादि। नामकरण या नोमनक्लेचर। सामान्य विषम चक्रीय यौगिक तो अपने रूढ़ या ट्रिवियल नामों से ही अधिक जाने जाते हैं, किंतु विषम चक्रीय यौगिकों के बारे में अधिक जानकारी के बाद इनके आईयूपीएसी नामकरण का भी महत्व हो गया। आईयूपीएसी पद्धति के अनुसार विषम चक्रीय यौगिकों के नामकरण की विधि निम्नानुसार है। इसका फर्स्ट रूल है, नाम नामकरण करते समय वलय में परमाणुओं की संख्या को अनुलग्न या सफिक्स के रूप में लिखते हैं। पाँच सदस्यीय वलय के लिए ओल व छह सदस्यीय वलय के लिए ईन लिखते हैं। जैसे कि पिरोल फाइव सदस्य है तो इसलिए इसको एजोल। पिरिडीन है सिक्स सदस्य वलय है इसलिए इसकी क्या सफिक्स लगाना ईन, तो एजीन। यदि वलय में एक विषम परमाणु उपस्थित हो तो विषम परमाणु के अनुसार उस यौगिक के नाम के पूर्व लग्न या प्रीफिक्स के रूप में निम्न प्रकार से लिखते हैं। ऑक्सीजन के लिए प्रीफिक्स ऑक्सा, सल्फर के लिए थाया, नाइट्रोजन के लिए एजा लगाते हैं। उदाहरण के लिए पिरोल का आईयूपीएसी नाम एजोल होता है। थर्ड रूल है इसका, यदि वलय में एक से अधिक समान परमाणु उपस्थित हो तो नाम के पूर्व लग्न से पूर्व दो के लिए डाई और तीन के लिए ट्राई लिखते हैं। जैसे दो ऑक्सीजन परमाणु उपस्थित हैं तो डाई ऑक्सा, तीन नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित हैं तो ट्राई एजा। जैसा कि हम इमिडाजोल का आईयूपीएसी नाम वन थ्री डाई एजोल लिखते हैं। ये है इमिडाजोल। इसके अंतर्गत दो नाइट्रोजन उपस्थित है, एक तो वन पोजीशन पे है और दूसरा थ्री पोजीशन के अंदर उपस्थित है, इसलिए इसका नामकरण क्या करेंगे, वन थ्री डाई एजोल। फोर्थ नियम है इसी का, यदि एक से अधिक भिन्न भिन्न विषम परमाणु हो तो उनके इंगित करते का क्रम इस प्रकार से होना चाहिए कि सबसे अधिक प्रायिकता वाले उस परमाणु को दी जाती है जो आवर्त सारणी में उच्च समूह हो। उदाहरण के लिए यदि किसी विषम चक्रीय यौगिक में नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन विषम परमाणु हो तो ऑक्सीजन आवर्त सारणी के वर्ग सदस्य सोलह का सदस्य होने के कारण नाइट्रोजन वर्ग पंद्रह से अधिक प्रायिकता वाला परमाणु होगा। अतः यौगिक का नाम क्या होगा? ऑक्साजोल, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रायिकता अधिक है, इसके कारण इसलिए ऑक्सा को पूर्व लग्न के रूप में काम लिया, तो ऑक्साजोल। यदि दो भिन्न परमाणु समान समूह के हों तो प्रायिकता उस परमाणु को देते हैं जो कम परमाणु संख्या वाला हो। उदाहरणार्थ यदि किसी विषम चक्रीय यौगिक में सल्फर तथा ऑक्सीजन दोनों ही हैं तो दोनों ही एक वर्ग सोलह के सदस्य हों तो कम परमाणु क्रमांक वाले ऑक्सीजन परमाणु को प्रायिकता दी जाएगी और यौगिक के नाम का पूर्व लग्न ऑक्साथाया हो जाएगी। अतः प्रमुख विषम परमाणु की प्रायिकता का क्रम निम्न होगा। ऑक्सीजन की प्रायिकता सबसे अधिक होगी तो ऑक्सीजन, उससे कम सल्फर, उससे कम नाइट्रोजन, उससे कम फास्फोरस, उससे कम सिलिकॉन और उससे कम टिन आदि। इस प्रकार से प्रायिकता का ये घटता क्रम है। फिफ्थ नियम है कि विषम चक्रीय यौगिकों में विषम परमाणु को सदैव ही संख्या वन दी जाती है। यदि एक वलय में एक से अधिक समान विषम परमाणु उपस्थित हों तो वलय में परमाणुओं की संख्या इस प्रकार से दी जाती है कि विषम परमाणुओं को न्यूनतम संख्या मिले। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि वन, टू और थ्री, तो विषम परमाणु की न्यूनतम में वन, टू, थ्री इस प्रकार से लेंगे। इसी प्रकार से वन थ्री डाई एजीन में भी वन, टू, थ्री। यदि वलय में भिन्न भिन्न पर, प्रकार के विषम परमाणु उपस्थित हो तो अधिकतम प्रायिकता वाले विषम परमाणु को संख्या वन देते हैं। इसको हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। एन एच और यहाँ एन। अब यहाँ पर हम नंबरिंग करें तो इसको वन नंबर मिलेगा, इसको टू नंबर मिलेगा और इस वाले नाइट्रोजन को थ्री और इधर फोर और फाइव। तो दोनों को क्या मिल रहा है? न्यूनतम संख्या में नंबरिंग मिल रही है। अगर हम इधर से नंबर करते हैं तो इसका नंबर आता है वन, टू, थ्री और फोर पे, लेकिन इधर से नंबरिंग करने पर वन, टू और थ्री। तो हम इस प्रकार से नंबरिंग करते हैं कि विषम परमाणु को न्यूनतम संख्या मिल रही है वन थ्री डाइएजोल में। इसी प्रकार से हम देखें निम्न उदाहरण में नाइट्रोजन और एक नाइट्रोजन एटम यहाँ प्रेजेंट है।
अब अगर इसकी नंबरिंग करेंगे तो कैसे होगी? इधर से, क्योंकि यहाँ वन, टू और थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, इस प्रकार से यदि हम नंबरिंग कर रहे हैं तो दोनों विषम परमाणु नाइट्रोजन को न्यूनतम संख्या में नंबरिंग मिल रही है। लेकिन यदि हम इधर से करेंगे तो क्या हो जाएगा? ये वन हो जाएगा, ये टू, थ्री, फोर और फाइव, जो कि इस नियम के विरुद्ध है। अतः दोनों परमाणु को न्यूनतम संख्या में मिले तो इसका नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री वन और थ्री डाई एजीन। अब यदि विलय में भिन्न भिन्न परमाणु हो तो उसका भी हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे अब ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इसमें अधिकतम प्रायिकता वाला कौन सा एटम है? ऑक्सीजन। तो इसको क्या नंबरिंग मिलेगी? वन। नाइट्रोजन को क्या मिलेगी? थ्री नंबर पे। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री ऑक्साजोल, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रायिकता अधिक है। इसी प्रकार से इस उदाहरण के हम देखें, अब यहाँ नंबरिंग किसको मिलेगी? सल्फर को वन नंबर मिलेगा, क्योंकि सल्फर की प्रायिकता नाइट्रोजन से अधिक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री थाया, क्योंकि सल्फर को प्रायिकता अधिक है इसलिए हम एस को क्या दे रहे हैं? अधिक प्रायिकता वाला समूह मानते हुए, तो थाया और जोल, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री थायाजोल। छठा नियम है इसका, संतृप्त एवं असंतृप्त वलय को निम्नलिखित अनुलग्न लगाकर लिखते हैं। पांच सदस्यीय वलय, यदि उसके अंदर नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित हो और यौगिक कैसा हो? संतृप्त, तो उसमें हम लगाएंगे अनुलग्न के रूप में ओलिडीन। और यदि यही असंतृप्त हो तो क्या लगाएंगे हम सफिक्स ओल। यदि नाइट्रोजन के अतिरिक्त अन्य कोई विषम परमाणु उपस्थित हो पांच सदस्यीय वलय में और वो कैसी हो? संतृप्त, तब क्या लगाएंगे? ओलेन। और यदि असंतृप्त हो तो यहाँ भी क्या लगाएंगे? ओल। इसी प्रकार से छह सदस्य वलय में देखें, यदि उसमें नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित हो और यौगिक कैसा हो? संतृप्त, तो सफिक्स क्या लगाएंगे? इनीडीन। और यदि असंतृप्त हो तो क्या लगाते हैं? ईन, I N E. और यदि नाइट्रोजन के अतिरिक्त अन्य विषम परमाणु उपस्थित हो छह सदस्यीय वलय में और यौगिक कैसा हो? संतृप्त, तब क्या लगाएंगे? सफिक्स एन। और असंतृप्त हो तो ईन, I N.
अगला नियम है, यदि किसी वलय में द्विबंध के स्थान पर क्या उपस्थित हो, हाइड्रोजन परमाणु लगे हों, तो उन स्थितियों की संख्या लिखकर एक द्विबंध के संतृप्त होने पर डाईहाइड्रो और दो द्विबंध के संतृप्त होने पर टेट्राहाइड्रो व पूर्ण संतृप्त के लिए पर हाइड्रो पूर्व लग्न लगाया जाता है। जो स्थितियां संतृप्त हैं उन स्थितियों की संख्या लिखकर उसके आगे प्रतीक हाइड्रोजन लगाकर भी वलय की संतृप्तता को प्रदर्शित किया जा सकता है। जैसे कि हम इसको निम्न उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। जैसे हम यहाँ देखें, इसका सिंपल नाम क्या हो गया, फ्यूरेल। अब यदि हम इस यौगिक को लें तो ये कैसा यौगिक है, यहाँ पर इसको नंबरिंग करें सबसे पहले हम वन टू थ्री फोर और फाइव, तो इसकी टू और फाइव पोजीशन कैसी है, संतृप्त है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा आईयूपीएसी में के अनुसार टू और फाइव पोजीशन पे है, डाई हाइड्रो फ्यूरेन। इस प्रकार से हम इसका नामकरण करते हैं। नेक्स्ट, इस सारणी के द्वारा हम विभिन्न यौगिकों के नाम इन आईयूपीएसी नाम के अकॉर्डिंग करना देखेंगे। सर्वप्रथम हम देखेंगे कि छह सदस्यीय वलय जिसके अंतर्गत नाइट्रोजन उपस्थित है और यौगिक कैसा हो, असंतृप्त हो। तो हमने अभी बताया था कि सफिक्स के रूप में क्या लगाया जाएगा, ईन। जैसे कि उदाहरण के लिए एजीन, इसको सामान्यतः क्या बोलते हैं हम, पिरिडीन, लेकिन ईन इसका क्या है, सफिक्स है और एजा इसका वो है, तो एजीन। इसी प्रकार से संतृप्त हो तो उसका सफिक्स हमने बताया था इनीडीन। तो इसका उदाहरण हम देखें पिपरिडीन के अंतर्गत, तो इसमें क्या होगा, सिक्स सदस्यीय वलय होगी, नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित है इसलिए एजा, लेकिन ये कैसी है, संतृप्त हो, तो इसका सफिक्स क्या है, ओली सॉरी इनीडीन, तो क्या लिखेंगे, एजिनिडीन। नेक्स्ट एग्जाम्पल, नाइट्रोजन अनुपस्थित वाले हो, यदि वलय कैसी हो, असंतृप्त, तो उसका सफिक्स क्या लगाते हैं, ईन। जैसे पायरेन के अंदर हम देखें तो यहाँ नाइट्रोजन के अलावा अदर एटम है, जैसे ऑक्सीजन है, तो उसका क्या हो गया, ऑक्सा। और ये सिक्स सदस्य वलय है और असंतृप्त और इसका सफिक्स क्या हो गया, ईन, तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीन। इसी प्रकार से संतृप्त हो तो उसका हमने सफिक्स क्या होता है, एन, तो क्या लिखेंगे, ऑक्सेन।
क्योंकि ये संतृप्त है और इसका सिंपल नाम है टेट्राहाइड्रोपाइरेन, तो इसको क्या लिखेंगे? ऑक्सेन। अब फाइव सदस्य वाले की बात करें जहाँ की नाइट्रोजन उपस्थित हो और वो कैसा है? असंतृप्त, तो सफिक्स के रूप में क्या लगाते हैं? ओल। तो यहाँ देखें वन और थ्री पोजीशन पे नाइट्रोजन एटम उपस्थित है, तो क्या नाम होगा इसका? सिंपल रूट नेम था इसका इमिडाजोल और आईयूपीएसी नाम होगा इसका वन थ्री डाई एजोल। इसी प्रकार से संतृप्त हो फाइव सदस्य वलय और उसमें नाइट्रोजन उपस्थित हो, तो इसमें हम देखें ऑक्सीजन अधिक प्रायिकता वाला, इसलिए पूर्व लग्न के रूप में ऑक्सा होगा, तो ऑक्सा एजोलिडीन। इसी प्रकार से फाइव सदस्य वलय और नाइट्रोजन अनुपस्थित हो और असंतृप्त हो तो सफिक्स के रूप में क्या लगता है? ओल। तो इसका उदाहरण हम देखें थायोफीन में, तो यहाँ क्या आ जाएगा? थायोल। इसी प्रकार से संतृप्त में देखें तो सफिक्स लगता है ओलेन, तो क्या नाम हो जाएगा टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन का? ऑक्साजोलोन, ऑक्साजोलेन। इस प्रकार से हम यौगिकों का नामकरण करते हैं। अब इन सिंपल एग्जाम्पलों के द्वारा हम देखेंगे कि किस प्रकार से इनका आईयूपीएसी नाम हमने किया है। सर्वप्रथम हम देखें नंबरिंग करें सर्वप्रथम इसकी वन टू थ्री फोर और फाइव। इसका सिंपल नेम क्या है? पिरोल। और आईयूपीएसी नाम क्या होगा? एजा प्लस ओल, तो क्या हो जाएगा? एजोल। दूसरा उदाहरण हम देखें, नाइट्रोजन की जगह यहाँ क्या उपस्थित हो? ऑक्सीजन। नंबरिंग करें तो क्या होगी? फर्स्ट नंबर ऑक्सीजन को टू थ्री फोर और यहाँ पर फाइव। इसका रूट नेम क्या है? फ्यूरेन। और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? ऑक्साजोल। इसी प्रकार से ऑक्सीजन की जगह क्या उपस्थित हो? सल्फर एटम। तो इसका नाम सिंपल नेम क्या है? थायोफीन। और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? थायोल। और देखें हम इसका रूट नेम क्या है? पिरीडीन। और आईयूपीएसी नाम देखिए तो इसकी नंबरिंग करें वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। क्या नाम है इसका? एजीन। सिक्स मेंबर रिंग है तो एजीन। नेक्स्ट हम देखें अब इसका नाम नंबरिंग करें तो न्यूनतम नंबर मिलना चाहिए, तो वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव सदस्य वलय है और दो इसके अंदर हिट्रो एटम है और वो भी नाइट्रोजन। इसका सिंपल नेम हमने अभी देखा था इमिडाजोल। आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री डाई एजोल। इसी प्रकार से हम देखें यदि और सेकंड पोजीशन पे हो और इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा? वन टू थ्री फोर और फाइव। इसका सिंपल नेम क्या है? पायराजोल। और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? वन टू डाई एजोल, क्योंकि वन और टू पोजीशन पे है। इसके अलावा और देखें हम, और यहाँ क्या उपस्थित हो? नाइट्रोजन। तो नंबरिंग में फर्स्ट क्या होगा? ऑक्सीजन की प्रायिकता अधिक है, इसको फर्स्ट नंबर मिलेगा वन टू थ्री फोर और फाइव। इसका सिंपल नेम या रूट नेम क्या है? ऑक्साजोल। और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री ऑक्साजोल। इसी प्रकार से निम्न यौगिकों का हम देखें आईयूपीएसी और रूट नाम, तो हम निम्न प्रकार से निकाल सकते हैं इनका भी। यहाँ क्या कौन सा एटम हो? सल्फर, और यहाँ क्या हो? नाइट्रोजन। तो नंबरिंग किसको देंगे सर्वप्रथम? अधिक प्रायिकता वाला कौन है? सल्फर। तो वन टू थ्री फोर और फाइव। थायोजोल है इसका रूट नेम और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री थायाजोल। अब इस एग्जाम्पल को देखें हम, एन और एन इस जगह हो, नंबरिंग करेंगे तो इसको वन नंबर, ये टू नंबर हो जाएगा, ये थ्री फोर फाइव और सिक्स। आईयूपीएसी नाम है, सिंपल नेम क्या है इसका? पिरिडेजीन। आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? One two di azine. Next example हम देखें, ये नाइट्रोजन हो और यहाँ नाइट्रोजन हो, तब क्या हो जाएगा? One two three four five और सिक्स। सिंपल नेम है इसका पिरीमिडीन और आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? वन थ्री डाई एजीन। इसी प्रकार से एक और एग्जाम्पल देखें हम, One two three four five six, कौन कौन सी पोजीशन पे है? वन और फोर, तो क्या हो जाएगा? वन फोर डाई एजीन। इस प्रकार से हम आईयूपीएसी नाम हम इनके निकालते हैं। अब यदि एक से अधिक वलयों के परस्पर संघनित होने पर यौगिक को विषम चक्रीय वलय का व्युत्पन्न मानकर नामकरण करते हैं। विषम चक्रीय वलय के नामकरण के समय विषम परमाणु की संख्या क्या दी जाती है? वन। तथा जिन स्थितियों पर यह वलय दूसरी वलय से संयुक्त होती हैं उन अंकों का नामकरण से पूर्व लिखते हैं। जैसे क्विनोलिन को टू थ्री बेंजोपिरिडीन एवं आइसोक्विनोलिन को थ्री फोर बेंजोपिरिडीन कहते हैं। परंतु संपूर्ण सूत्र में अंकन करते समय कोने वाले परमाणु को प्राथमिकता देते हुए विषम परमाणु को न्यूनतम अंक मिलना चाहिए। जैसे आइसोक्विनोलिन में विषम चक्रीय वलय में कार्बन परमाणु संख्या को वन एवं नाइट्रोजन परमाणु की संख्या क्या देते हैं? दो। इस प्रकार कुछ यौगिकों के नाम हमने इस सारणी में दिए हैं, जिसको हम निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। जैसे कि इंडोल को हम देखें, ये क्या है? इंडोल। अब इसका हम नंबरिंग करें तो one two three four five six seven eight और नाइन। तो इंडोल का आईयूपीएसी नाम क्या होगा? बेंजाजोल या बेंजोपिरोल, बेंजोपिरोल वाला है या बेंजाजोल। इसी प्रकार से हम क्विनोलिन का देखें तो नंबरिंग कहाँ से करेंगे? यहाँ से one two three four five six seven eight. तो इसका आईयूपीएसी क्या नाम होगा क्विनोलिन का? टू थ्री, क्योंकि टू थ्री से बेंजो वाली रिंग जुड़ी हुई है, तो हम क्या लिखेंगे? टू थ्री बेंजो पिरीडीन। इस प्रकार से आईयूपीएसी नेम होगा। और हम आइसोक्विनोलिन को भी देखें, तो कोने वाले कार्बन को न्यूनतम अंक मिलेगा, तो one two three four five six seven और एट। तो आइसोक्विनोलिन का नाम क्या हो जाएगा, कौन सी पोजीशन पे जुड़ी हुई है ये, यहाँ से हम देखें तो वन टू और थ्री और फोर इस कार्बन से, टू ये थ्री और ये फोर फाइव और सिक्स। तो क्या नाम हो जाएगा इसका, थ्री फोर बेंजो पिरीडीन या टू बेंजेजोन। इस प्रकार से हम यौगिकों के आईयूपीएसी नाम निकालते हैं।